Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने indian geography के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक की एमसीक्यू सीरीज लाया हूँ। क्वेश्चन डन मानिए आपको इस एमसीक्यू सीरीज से मिलेगा, तो इस लेक्चर को एंड तक देखिएगा। अगर आप एग्जाम के लिए सीरियस हैं तो एंड तक जरूर देखिएगा, क्वेश्चन डायरेक्ट आ जाएगा और आपको एग्जाम में बहुत हेल्प हो जाएगी। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। टॉपिक है क्या? That is mineral resources of India. ठीक है, तो Mineral Resources में क्वेश्चन किस तरह फ्रेम होते हैं, माइंस के क्वेश्चन आ जाते हैं, कोल फील्ड के क्वेश्चन आ जाते हैं और हम कंफ्यूज हो जाते हैं, या किस वे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये हमको समझ में नहीं आता है। तो चलिए आज मैं आपको वो सारे डाउट आपके क्लियर कर देता हूँ। तो सबसे पहले क्वेश्चन तो डायरेक्ट क्वेश्चन होंगे, जैसे कि आपसे पूछ लिया जाएगा which of the following rock system is the major source of metallic minerals in India. मतलब मेटालिक मिनरल्स जो india में मिलते हैं उसका मेजर सोर्स किस रॉक में है। अब देखिए सारी रॉक आपको एक जैसी लगेंगी। अब आप सोचेंगे कहाँ पर होंगे बहुत सारे मेटालिक मिनरल। कुछ लोग लगाएंगे सर गोंडवाना में लगा देते हैं आंसर, गोंडवाना सुना सुना लग रहा है। कुछ लोग विंध्यन सिस्टम पे लगा देंगे। Okay, you have to mark the correct answer, but correct answer that is option number D, Dharwar system. Remember, तो धारवार सिस्टम ऑफ रॉक्स में सबसे ज्यादा मेटालिक मिनरल्स जो हैं वो मिलते हैं। ठीक है, चाहे आप कॉपर की बात कर लें, आयरन की बात कर लें, रिमेंबर कॉपर, लेड, मैग्नीज, ये सारे मिनरल्स जो हैं वो धारवार सिस्टम ऑफ रॉक्स में आपको देखने को मिलते हैं। तो ये एक क्वेश्चन डायरेक्ट आ सकता है। सेकेंड क्वेश्चन, ये भी बहुत फेमस क्वेश्चन है, क्या कि store house of Indian minerals हम किसे कहते हैं? Which is known as store house of what, that is Indian minerals. बहुत फेमस क्वेश्चन है। Chota Nagpur plateau, Bundelkhand plateau, Malwa plateau या Baghelkhand plateau. That is an very easy question. Okay, बहुत बार क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो इसका करेक्ट आंसर है, याद रखना आपको, that is Chota Nagpur plateau. ठीक है, इसको हम रुर ऑफ india भी कहते हैं, याद रखिएगा, because रुर जो जर्मनी में प्लेस है that is famous for minerals. Okay, that is why Ruhr हमने कॉपी किया है जर्मनी से, तो रुर ऑफ india भी इसे कहा जाता है। तो Chota Nagpur plateau is known as because of lots of mineral deposit, they are known as, याद रखना, store house of Indian minerals. So this is very important question, static question है, एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन ईजी भी आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आपसे पूछे कि आयरन ओर रिजर्व जो india में है वो जनरली किस रॉक सिस्टम में एसोसिएटेड है, मतलब किस रॉक सिस्टम में मिलते हैं आयरन ओर की अगर मैं बात करूं, सो धारवार है, कुदप्पा है, विंध्यन है, गोंडवाना है, ये चार ऑप्शन है, आपको करेक्ट आंसर मार्क करना है। तो अभी मैंने आपको बताया, इसमें से आप आपको करेक्ट मार्क करना है। आप सोचिए क्या होगा, बहुत लोग कमेंट भी कर रहे हैं। ओके, ये सही आंसर, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अभी मैंने बताया धारवार रॉक सिस्टम जो है बहुत सारे मिनरल्स के लिए है, बिल्कुल मेटालिक मिनरल्स के लिए। और याद है कि जनरली आयरन और रिजर्व जो है वो आपको धारवार सिस्टम ऑफ रॉक्स में ही देखने को मिलेगा। तो correct answer is that is option number A. Okay, अब मैं एक बात बता दूं, मैंने सबसे हाई मिनरल्स कौन से मिनरल्स कहाँ पर मिलते हैं सबसे ज़्यादा, ये मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ वीडियो, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, वो वीडियो आप देख लेना। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number fourth, Which mineral is found in Nathra ki Pal, ठीक है, नाथरा की पाल एरिया जो है राजस्थान में बहुत फेमस एरिया है, यहाँ कौन सा मिनरल मिलता है, ठीक है। नाथरा की पाल ये एरिया जो है राजस्थान में, ये पूछा जा सकता है ये एरिया कहाँ है, राजस्थान आंसर है। आ, किस मिनरल के लिए फेमस है, ऑप्शन है iron, copper, lead and zinc या मैग्नीज। ओके, राजस्थान देख के आप हो सकता है लेड जिंक की ओर मूव करें, बट इसका करेक्ट आंसर ये जो मैं आपको माइंस दे रहा हूँ दैट इज नाथरा की पाल जो इंपॉर्टेंट खदान है, माइंस है, इसका करेक्ट आंसर है आयरन ओर, याद रखना है। तो किसके लिए फेमस है, आयरन ओर के लिए फेमस है, आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा भी हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। देखो माइंस जो है, खदानें जो हैं वो आपको याद रखनी पड़ेगी, मैं एक एक करके जो इंपॉर्टेंट है उनको डिस्कस कर रहा हूँ एग्जाम पर्सपेक्टिव से। नेक्स्ट है, ठीक है, बालादिला माइंस याद रखिएगा, तो बाल, बैलादिला, बालादिला आप कह सकते हो, बालादिला माइंस बहुत फेमस है, ठीक है। ये माइंस जो मैं बता दूं आपको छत्तीसगढ़ में लोकेटेड है, ओके। और आपसे पूछा गया है ये किस से एसोसिएटेड है, किस मिनरल से एसोसिएटेड है, आयरन से, कोल से, मैग्नीज से, माइका से। So this is very famous question. और ये माइंस डायरेक्टली भी आ सकती हैं कि किस स्टेट में है, तो आंसर वुड बी छत्तीसगढ़, ओके। तो ये माइंस को अगर मैं बताऊं तो ये भी आयरन ओर से ही एसोसिएटेड है। रिमेंबर, जिस तरह मैंने आपको बताया कि दंतेवाड़ा जो छत्तीसगढ़ में डिस्ट्रिक्ट है वहां पर ये सिचुएटेड है। आपको जस्ट इतना याद रखना है कि आयरन ओर के लिए फेमस है, दैट इज सफिशिएंट, ओके। और इसका लोकेशन क्या है, दैट इज छत्तीसगढ़, इतना काफी है। नेक्स्ट, राजस्थान जनरली आप देखें मोनोपोली है राजस्थान के पास, कौन सा ऐसा मिनरल है जो सिर्फ राजस्थान में ही मिल रहा है, ठीक है। ऑप्शन है कॉपर, माइका, जिंक या डोलोमाइट, या राजस्थान में ही मिल रहा है तो कह सकते हो एक तरीके से मोनोपोली राजस्थान ने इस मिनरल पे बना ली है, ओके। तो करेक्ट आंसर आपको बताना है, that is correct answer is option number C zinc. तो याद रखिए, इसलिए मैंने पूछा भी था आपको, राजस्थान देखते ही जिंक दिमाग में आता है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर जिंक है, ये आपको याद रखना है। राजस्थान में सबसे सारा प्रोडक्शन भी है और मोनोपोली एक तरीके से ऑल ओवर इंडिया राजस्थान की in terms of zinc, okay. Copper की बात करें, कॉपर कहाँ पर सबसे ज़्यादा आप देखेंगे फाउंड मिलेगा आपको, जगहों के अलग अलग नाम लिखा है, दुर्ग लिखा है, बस्तर लिखा है, बालाघाट लिखा है, मंडला लिखा हुआ है, अलग अलग फेमस जो है माइंस का नाम भी लिखा हुआ है। बट इसमें करेक्ट आंसर आपको बताना है। मैंने देखो बस्तर का बताया आपको, छत्तीसगढ़ का, ऐसी अलग अलग माइंस लिखी हुई हैं। बट अगर मैं कॉपर की बात करता हूँ तो मध्य प्रदेश में आप जाएंगे बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में, वहां पे आपको मलाजखंड की माइंस मिलेंगी, खदानें मिलेंगी, that is famous for what, that is copper, okay. तो correct answer is that is option number D, क्या, that is Malajkhand, that is at Madhya Pradesh Balaghat, okay. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number 8, Khetri mines, this is a very famous mines, बहुत ईजी क्वेश्चन है। खेतरी माइंस मैं आपको बता दूं राजस्थान में लोकेटेड है खेतरी माइंस। किस चीज के लिए एसोसिएटेड है, आयरन के लिए, कोल के लिए, मैग्नीज के लिए, कॉपर के लिए। अब आप यहाँ पर कंफ्यूज होंगे खेतरी माइंस किसके लिए होंगी, अभी मैंने आपको हिंट दिया, इसका करेक्ट आंसर है that is option number D copper, याद रखना है, ठीक है। कॉपर के लिए बहुत फेमस है और मैंने आपको जिस तरह बताया ये राजस्थान में ये माइंस लोकेटेड है। खेतरी माइंस बहुत बार एग्जाम में रिपीटेड टाइम से क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपको याद रखना आपके कमिंग एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है।
नेक्स्ट है, टिन का टॉप प्रोड्यूसर कौन है? ठीक है, आप जनरली देखेंगे इसी स्टेट में सिर्फ टिन आपको देखने को मिलेगा। आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड या उड़ीसा, चार ऑप्शंस हैं। कुछ लोग सोच रहे होंगे सर उड़ीसा मिनरल्स बहुत है, उड़ीसा टिक लगा देते हैं गेस मारने में, बट गलत हो जाएगा। कुछ लोग झारखंड सोच रहे होंगे, झारखंड मार कर देते हैं, वो भी गलत हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर है option number B, that is Chhattisgarh. Okay, यहाँ पर आप डिटेल देख सकते हैं, मैंने लिख रखी है। The only tin producing state एक तरीके से जो है वो छत्तीसगढ़ है, तो सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन भी छत्तीसगढ़ से ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10, मार्बल की अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो मार्बल क्या है? ठीक है, सेडिमेंट्री रॉक है, फेलेसाइट रॉक है, मेटामॉर्फिक है या इग्नियस रॉक है? क्योंकि तीनों टाइप्स की रॉक्स आपको पता होना चाहिए, igneous, sedimentary, metamorphic rock. Okay, तो इसका करेक्ट आंसर है मार्बल, एम से मार्बल, एम से मेटामॉर्फिक। ओके, तो लाइमस्टोन होता है, उसको हाई प्रेशर और टेम्परेचर में ये कन्वर्ट हो जाता है लाइमस्टोन किसमें, मार्बल में, रिमेंबर। सो ये देखिए हमें लिख भी रखा है, मार्बल मेटामॉर्फिक रॉक है जो कि लाइमस्टोन को हीट और प्रेशर के टर्म्स में ये कन्वर्ट होती है किसमें, मार्बल में। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number 11, which one of the following rock system in India is the main source of coal deposits? सबसे ज्यादा कोल, 90% कोल डिपॉजिट आप इसी रॉक सिस्टम में देखेंगे। तो कौन सा है? आयरन के लिए तो मैंने बता दिया आपको धारवाड़। ओके, तो आयरन के लिए तो धारवाड़ है, तो ये तो कट हो गया। अब बचा गोंडवाना, कुदप्पा या विंध्यन रेंजेस। ये क्वेश्चन बहुत फेमस है, याद रखिएगा, ऐसे आते तो कंफ्यूज हो जाते हैं। करेक्ट आंसर गोंडवाना सिस्टम, याद रखिएगा। गोंडवाना सिस्टम की अगर बात करूं तो 90% आपको याद रखिए, कितना, 90%, 90% कोल आपको गोंडवाना सिस्टम में देखने को, गोंडवाना रॉक्स में आपको देखने को मिलता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 आते हैं। This is one of the famous coal field, जिसका नाम है नामचिक नामपोक कोल फील्ड। बहुत फेमस है, बहुत बार एग्जाम, एग्जाम में रिपीटेड पूछा गया है ये कोल फील्ड कहाँ लोकेटेड है। ऑप्शन है अरुणाचल, मेघालय, मिजोरम, मणिपुर। चारों ही स्टेट मैंने नॉर्थ ईस्ट के दे दिए हैं। अगर आपको याद नहीं होगा तो आप कंफ्यूज तो डन है हो जाओगे इसमें, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर जो है that is AP Arunachal Pradesh. This is very famous question, आप इसको नोट डाउन जरूर करें क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो शायद आप अरुणाचल प्रदेश तो नहीं लगाएंगे आंसर और कंफ्यूज हो जाएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर 13। ये एक अलग वे का पूछने का तरीका है, that is match the following. यहाँ कुछ कोल फील्ड्स हैं, यहाँ उनकी लोकेशन लिखी है, जैसे तलचर है, है ना, कर्नापुरा है, सिंगरौली है, सिंगरेनी है, ओके, और यहाँ पर Damodar valley, Son valley, Godavari valley और महानदी वैली है। आपको मैच करना है। देखो तलचर की अगर बात करें, उड़ीसा में है, आपको पता होगा, तो ये जाएगा आपका महानदी वैली में, ठीक है। सिंगरौली की बात करें, मध्य प्रदेश में आप देखा होगा, तो इस सोन वैली में जाएगा, ठीक है। सिंगरेनी की बात करें तो ये जाएगा आपका गोदावरी में, और बचा कर्नापुरा जो कि राज्य that is at Jharkhand side में, तो दामोदर वैली में। तो ए का 4 है, ए का 4 सीधा आंसर आ गया ऑप्शन नंबर ए 4123। ओके, और डिटेल्स मैंने आपको बताई दी हैं, ठीक है, आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, यहाँ पर डिटेल में डिस्क्रिप्शन लिख दिया गया है, पर आपको याद रखना है ऐसे क्वेश्चन पूछे आते हैं मैच द फॉलोइंग में, और एक दो भी मैच अगर आपके हो गए तो आप करेक्ट आंसर निकाल लेते हो।
अब यहाँ पूछा गया एक बहुत फेमस कोल्ड फील्ड है झारिया कोल्ड फील्ड, बहुत बार एग्जाम में आता है कि भाई ये झारिया कोल्ड फील्ड कहाँ पर है, कहाँ एसोसिएटेड है। तो इसके पहले वाले अल्फाबेट से इसका आंसर दिया हुआ है, क्या होगा आंसर बताओ? That is Jharkhand. Remember, so ये क्वेश्चन आएगा, यहाँ पर आपको डायरेक्टली मार्क करना है, that is Jharkhand. ज्यादा डिस्कशन इस टॉपिक पे नहीं करना है आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन देखिए, मैच, मैच द फॉलोइंग, कुछ कोलफील्ड्स लिखी हुई है, कुछ स्टेट्स लिखे हुए हैं, उनको मैच करना है। अब देखते हैं, अभी कोरबा की बात करूं, कोरबा कहाँ है? सब लोग कहेंगे सर कोरबा तो छत्तीसगढ़ में है, वेरी गुड, ठीक है। नवेली की अगर बात करूं, ये कहां पर है? तमिलनाडु में है, ठीक है। सिंगरेनी की बात करूं जो कि बहुत फेमस है, अभी गोदावरी वैली पे था, आंसर है तेलंगाना, तेलंगाना में है। और करणपुरा जो अभी मैंने आपको बताया, करणपुरा जो है that is है झारखंड, तो इसका आंसर होगा झारखंड। सो ए का थ्री, ए का थ्री सीधे आंसर आ गया, that is option number C three four two one. Remember ये इंपॉर्टेंट कोल फील्ड्स हैं, डायरेक्ट भी पूछ सकते हैं और ऐसे आपसे मैच द फॉलोइंग में भी पूछा जाएगा। Match the following as usual मैं कहता हूँ ईजी है, कुछ भी मैच कर लोगे तो आंसर आ जाता है। ओके, तो आप यहाँ पर देख सकते हो, आपको पीडीएफ मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी, वहां से आप डाउनलोड भी कर लेना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। अगेन कुछ कोल फील्ड्स है, अगेन लोकेशन है स्टेट्स की, मैच द फॉलोइंग है, ठीक है। माकुम है, नामचिक है, गिरिद है, सुहागपुर है। देखिए मैं आपको कुछ बताऊं कैसे क्वेश्चन को मैं सॉल्व करूं जो मुझे बनता है। जैसे मैं नामचिक का मैंने अभी कुछ देर पहले डिस्कस किया और आंसर क्या बताया मैंने आपको, अरुणाचल प्रदेश। तो बी का तो टू है, बी का टू है, इसका मतलब ये दोनों ऑप्शन तो कट हो गए, ठीक है। और जो लोग मध्य प्रदेश से होंगे उन्हें पता होगा शहडोल साइड में सुहागपुर जो है वो मध्य प्रदेश में है। तो डी का फोर, डी का फोर, तो करेक्ट आंसर है वन टू थ्री फोर, सारे ही सही मैच हैं। Makum coal field is at Assam, Namchik Arunachal Pradesh, Giridih is at Jharkhand और सुहागपुर इज एट मध्य प्रदेश। तो सारे करेक्टली मैच हैं, correct answer option number A है। ओके, तो ज़्यादा डिटेल यहाँ पे याद रखना, कोलफील्ड्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, एग्जाम में क्वेश्चन फ्रेम किए जाते हैं, ठीक है। सबसे ओल्डेस्ट ऑयल फील्ड अगर बात करूँ, सबसे पुरानी ऑयल, ओल्डेस्ट ऑयल फील्ड कौन सी है? ऑप्शन है बॉम्बे हाई, महाराष्ट्र में सुना होगा आपने, अंकलेश्वर Gujarat में है, नवगाम Gujarat में या दिगबोई असम में। ये चार ऑप्शन है आपके सामने, आपको करेक्ट आंसर मार्क करना है। ओल्डेस्ट ऑयल फील्ड जो है मैं बता दूं दिगबोई असम में है। This is very important question, बहुत बार एग्जाम में रिपीटेड ये आ चुका है। तो correct answer option number D है, Digboi Assam. Okay, now Ankleshwar, this is also very famous, ये बहुत बार पूछा गया है कि ये कहाँ लोकेटेड है और या किस चीज़ के लिए फेमस है। तो मैं बता दूं ये पेट्रोल रिजर्व जो है उसके लिए फेमस है, ठीक है। तो यहाँ पे तो correct answer option number A है, बट ये लोकेटेड कहाँ है, इसकी लोकेशन कहाँ है? इसकी लोकेशन है that is at Gujarat, remember. So Ankleshwar याद रखिएगा, पूछा सकता है आपसे, पेट्रोल रिजर्व्स के लिए फेमस है, डायमंड माइंस नहीं, एटॉमिक पावर नहीं और मल्टीपर्पज नहीं, it is famous for petrol reserves और located where, that is at Gujarat. Okay, detail आप चाहो तो यहाँ पर पढ़ सकते हो। Oil field was commission 1958 in Ankleshwar, located about 80 kilometre Vadodara के साइड में आप देखेंगे, गल्फ ऑफ खंबात साइड में आपको देखने को, उससे थोड़ा दूर पर है, remember nearly 160 kilometre south of Khambhat. Okay, तो ये Gujarat पर लोकेटेड है। ओके, चलिए नेक्स्ट है that is Navgam oil field. देखिए ऑयल फील्ड पूछ रहा हूं मैं आपसे, ये कहाँ लोकेटेड है? असम में, Gujarat में, महाराष्ट्र में या आंध्र प्रदेश में?
नवगम, नया ऐसे करके याद कर सकते हो, Navagam oil field. Correct answer है Gujarat, रिमेंबर, ठीक है। सो नवगम ऑयल फील्ड कहाँ है? Gujarat में है। अभी आपको अंकलेश्वर मैंने आपको बताया, कलोल भी याद रखना Gujarat में है। तो कुछ मैं आपको हिंट देता जा रहा हूँ, धीरे धीरे करके आप याद कर सकते हो ऑयल फील्ड्स। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Noonmati oil refinery, this is very famous. Noonmati oil refinery अगर आप गुवाहाटी साइड गए होगे तो शायद सुना होगा, नहीं सुना है कोई बात नहीं। ये कहाँ लोकेटेड है पूछा गया, असम में है, बिहार में है, Gujarat में, वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल में तो नहीं है, Gujarat में भी नहीं है, असम में भी नहीं है, सॉरी बिहार में नहीं है, असम में है। तो correct answer option number A, that is Assam. So याद रखिएगा। अब आप कहेंगे सर कितनी ऑयल रिफाइनरी याद करनी है, जो मैं बता रहा हूँ एटलीस्ट वो याद कर लो, उसी में से एग्जाम में देखने को मिलेगा, क्योंकि मैं एकदम मोस्ट इंपॉर्टेंट ही बताता हूँ। तो correct answer option number A है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number 21। Again oil refineries है और स्टेट्स हैं, उनको आपको मैच करना है। मैच करना मेरे को हमेशा आसान लगता है, मेरा ये मानना है, ठीक है। सो अब देखिए कोयाली लिखा हुआ है, अभी मैंने कुछ देर पहले बताया जो कोयाली था दैट इज, जो कोयाली है remember that is at Gujarat. So B का अगर मैं वन मैच करता हूँ तो मैं अभी दो ऑप्शंस में आ जाता हूँ, that is A and B. Okay, दो ऑप्शन तो कट गए मेरे। ओके, अब आपको आगे मैच करना है, नुमालीगढ़ को मैच करना है। चलिए देखते हैं अब और क्या मैच कर सकते हैं। बी का वन मैच कर दिया है, ठीक है। अब एक भी अगर सही आप मैच कर दोगे तो आपका करेक्ट आंसर यहाँ पर आ जाएगा। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर सारी चीज़ें जो हैं ये देखिए डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर बता दे रहा हूँ। टाटीपाका जो है वो आंध्र प्रदेश में, कोयाली मैंने आपको Gujarat बता ही दिया, ठीक है। नागापट्टनम यार नाम से ही पता चल रहा है तमिलनाडु साउथ का होगा, और नुमालीगढ़ जो है वो असम में है, ठीक है। तो देखिए पटनम पटनम करके आप इससे पहचान सकते हैं। नागापट्टनम इसमें ऑप्शन देखिए एक ही लग रहा है तमिलनाडु, तो सी को टू लगा सकते हैं। ओके, तो सी को टू लगा देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, that is option number B three one two four. Okay, so Tatipaka जो है that is Andhra Pradesh. Okay, Numaligarh है वो असम में है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट ऑयल रिफाइनरीज थे जो मैंने आपसे पूछे हैं, करेक्ट आंसर मैंने आपको बता दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number twenty two, in which of the following state of India. अब देखो वापस आ गया ये कोयाली पेट्रोलियम रिफाइनरी। अभी मैं कुछ देर पहले आपसे पूछ ही रहा था ये रिफाइनरी कहाँ लोकेटेड है, क्योंकि बहुत फेमस है। Yes, it is located in Gujarat. तो ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं कभी कभी, डायरेक्ट आपसे पूछ लेंगे कहाँ लोकेटेड है, और कभी कभी आपसे मैच द फॉलोइंग में पूछ लेंगे। इसलिए मैं कहता हूँ याद कर लो, मैच द फॉलोइंग में आ गया, मैच करना आपके लिए आसान हो जाएगा अगर आपको याद होगा तो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number twenty third, H B J gas pipeline बहुत फेमस है, that is Hazira, that Hazira Bijapur Jagdishpur. Okay, so Hazira Bijapur Jagdishpur, Hazira is at Gujarat, Bijapur is at Madhya Pradesh और Jagdishpur is at UP. Okay, important gas pipeline है, इसको कंस्ट्रक्ट किस अथॉरिटी ने किया है? गेल ने, ऑयल इंडिया लिमिटेड ने, इंडियन ऑयल कंपनी ने, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने। ओके, करेक्ट आंसर बताना है। गैस पाइपलाइन है तो गैस पाइपलाइन से आप गेस कर सकते हो, गैस से रिलेटेड होगा, that is GAIL, gas authority of India limited, remember. तो गेल की बात कर रहा हूँ, याद रखिए 1750 किलोमीटर की लॉन्ग है ये। ओके, और मैंने अभी आप सॉरी Hazira मैंने आपको क्या बता दिया था, आपको महाराष्ट्र, Gujarat बता दिया था शायद, मैंने गलत है, याद रखिएगा। That Hazira is at Maharashtra, Bijapur MP में है और Jagdishpur is at UP. Okay, तो आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है HBJ gas pipeline. Okay, तो ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर 24। क्वार्ट्जाइट जो है एक मेटामॉर्फ, मेटामॉर्फिक रॉक है, ठीक है। ये किस, किससे मेटामॉर्फाइज हुआ है, मतलब किससे ये मेटा, मेटामॉर्फिक में कन्वर्ट हुआ है? लाइमस्टोन से, ओब्सिडियन है, सैंडस्टोन से या शेल से? तो याद रखना है क्वार्ट्जाइट जो है वो is a metamorphic form from sandstone. तो याद रखिए सैंडस्टोन से ये मेटामॉर्फिक के फॉर्म में कन्वर्ट होकर क्वार्ट्जाइट बना है। This is very important. ये क्वेश्चन ऑलरेडी एग्जाम में पूछा चुका है। आपको ये भी पता होना चाहिए ये इग्नियस कौन सी रॉक है, मेटामॉर्फिक कौन सी, सेडिमेंट्री कौन सी है। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है, मैंने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, तो ऐसे क्वेश्चन फ्रेम किए जाते हैं, ठीक है। Next, which one of the following is not correctly match? कौन सा करेक्टली मैच नहीं है? Iron ore, Kudremukh, manganese, Koraput. Koraput is it Odisha, ठीक है। कुद्रेमुख बताइए कहाँ पर है, चलिए अभी देखते हैं। कॉपर खेतरी अभी बताया राजस्थान में, ठीक है। सिंगरेनी अभी मैंने आपको बताया that is located in Telangana और कोल के लिए ही फेमस है, तो ये तो एकदम सही है, अभी बताया। खेतरी भी अभी बताया कॉपर के लिए। कुद्रेमुख आयरन के लिए फेमस है, कर्नाटका में है कुद्रेमुख, मैं आपको बता दूं। Koraput that is at Odisha, okay, but ये मैग्नीज के लिए नहीं है, ठीक है। It is not famous for manganese, okay, it is famous for aluminium, remember. तो ये जो था वो रॉन्गली मैच था, जो कि कोरापुट है जो कि उड़ीसा में, it is famous for aluminium, ना ही मैग्नीज। तो B is the correct answer, okay. चलिए लास्ट क्वेश्चन जो है दैट इज 26 क्वेश्चन। कुछ मिनरल्स लिखे हुए हैं और मैंने इंडस्ट्रीज लिखी है जहां पर इनका मिनरल्स का यूज हो सकता है। आपको मैच द फॉलोइंग करना है। जैसे लाइमस्टोन है, कॉपर है, बॉक्साइट है, मैग्नीज है। और इधर आप देखेंगे सीमेंट है, इलेक्ट्रिकल गुड्स हैं, एरोप्लेन मैन्युफैक्चरिंग है, स्टील है। तो आपको मैच द फॉलोइंग करनी है और बतानी है कि लाइमस्टोन, आई थिंक अगर आप सीमेंट इंडस्ट्री में या सीमेंट में आपके फादर लोग वर्क करते होंगे, आपको पता होगा लाइमस्टोन का यूज़ होता है, तो ए का 1 है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल गुड्स में बिल्कुल कॉपर वायर डालते हैं, आपने देखा होगा, तो बी का 2 है। बॉक्साइट की अगर बात करें तो बॉक्साइट एल्यूमिनियम एरोप्लेन मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ होता है, सही है। और मैग्नीज आप देखेंगे स्टील में यूज़ होता है। तो सारे ही करेक्टली मैच थे, लाइन से ही मैच थे, तो correct answer 1 2 3 4, remember A is the correct answer, okay. तो ये थे इंपॉर्टेंट मिनरल से टॉपिक से क्वेश्चन, मैंने सारे जो हैं वो क्वेश्चंस कवर किए एग्जाम पर्सपेक्टिव से, और एग्जाम में आपको देखना यही क्वेश्चन रिपीटेड दिखेंगे, ओके, तब आप मुझे यहाँ पर आके ज़रूर इस वीडियो पे थैंक यू लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर ये लेक्चर कंप्लीट होता है, ओके। अब आपको कंप्लीट हर सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं प्रॉपरली, स्ट्रैटेजी बनानी है, किस तरह तैयारी करें, तो उसके लिए मैंने एक स्ट्रैटेजी वीडियो बना रखा है, आप इस वीडियो को देखिए और आप अपनी तैयारी प्रिपरेशन करना चालू कर सकते हैं, ओके। कोई डाउट क्वेरी है वो भी आप कमेंट करिए, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ। अगर आप हमें कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं रिमेंबर, तो हमारा पेटीएम, गूगल पे, फ़ोनपे नंबर यहाँ मैंने मेंशन कर रखा है। कंट्रीब्यूट क्यों, कुछ लोग सोच रहे होंगे, जस्ट चैनल की ग्रोथ के लिए अगर आप कंट्रीब्यूट करेंगे तो हम और अच्छे वीडियोस और अच्छा कंटेंट ऐसे रेगुलर लाते रहेंगे, ओके। ऐसे ही फ्री में आप देख रहे हैं, हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर रहे हैं लेक्चर्स की, वो हम ऐसे ही देते रहेंगे, ओके। तो आप चाहें तो कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, इट्स वॉलंटरली, एक रुपये भी करोगे दैट इज गुड, ओके।
चलिए अपनी क्षमता के अकॉर्डिंग आप कर सकते हो। प्लस अगर आपको नोट्स बाय करने हैं, ठीक है, notes are very important part. Okay, जैसे मैं आपको कुछ सैंपल दिखा रहा हूँ, ओके, हर सब्जेक्ट के आपको नोट्स मिल जाएंगे, आपके घर तक कुरियर हो जाएंगे, it would be very easy for you. तो आप नोट्स ऑर्डर कर सकते हैं। प्लस कैसे ऑर्डर करेंगे, मेरा नंबर यहाँ पर मेंशन है, व्हाट्सएप करिए, आपको नोट्स मिल जाएंगे। अगर आप मेरे लेक्चर्स देखना चाहते हैं, एप्लीकेशन डाउनलोड करो Dewashish क्लासेस, वहाँ पर आपको मेरी सारी क्लासेस जो हैं वो अवेलेबल हो जाएंगी। क्लासेस में आप देखेंगे UPSC courses, state services courses, general studies courses, math, reasoning सब आपको वहाँ पर मिलेगी। एक बार ऐप को ज़रूर विजिट करो, ठीक है। कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिए, आपके कमेंट्स हम रीड करते हैं। ऐसे ही हम हर टॉपिक वाइज आपको एमसीक्यू सीरीज लाते रहेंगे और पूरा सिलेबस जो है ना, सारे सब्जेक्ट्स, चिंता मत करो यार, सारे सब्जेक्ट्स कंप्लीट करा दूंगा मैं और एग्जाम में आपके ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आएंगे। ओके, अगर आपको सीरीज़ पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो, क्योंकि हम बहुत मेहनत कर रहे हैं इस पर। I hope आपको मेहनत दिखती भी होगी, क्वेश्चन जिस तरह हम आपके सामने लेके आते हैं। ओके, और अगर आपको कोई डाउट क्वेरी है वो भी आप कमेंट करिए, हम आपके डाउट क्वेरीज को भी देखेंगे। ओके, वीडियो को जितना हो सके प्लीज़ इस वीडियो को उतना शेयर ज़रूर कर दीजिए। आप जितना शेयर करेंगे उतना हमें बेनिफिट होता है, हमारे व्यूज़ बढ़ेंगे, जिससे हम और मोटिवेट होंगे। ओके, डू कमेंटर्स, अगर आप कुछ बताना चाहते हैं आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.